आपके पेरेंट्स मुश्किल से ऑपरेट कर पाते हैं। आपने खिलोनों की तरह उनका इस्तवाल किया है। टेक्नलोजी से ही सहस्ता को अब आपको अपने कारिक्षत्र में इस्तवाल करना है। हमें सोचना होगा कि हम गवननस में भी टेक्नलोजी की मदद से कैसा नया सुधार कर सकते हैं। आपको देखना होगा कि अपने अपने क्षेत्रों में आप कैसे टेक्नलोजी की जरिये एफिशन्ची को और इंप्रूव कर सकते हैं। साथियों, टेक्नलोजीकल ट्रांस्फोर्मेशन से गवर्नन्स कैसे आसान होती हैं, आपने बीते नव सानों में देखा है। पहले रेल की टिकेट लेने के लिए बुकिंग काउंटर्स पर लाइन लगती थी। टेक्नलोजी ने ये मुश्किल आसान कर दी। आधार कार्ड, डिजिटल लोकर और EKYC डॉक्यमेंटेशन की कॉंप्लक्सिटी खतम कर दी। गैस सिलिंडर की बुकिंग से लेकर इलेक्रिसिटी बील के पेमेंट तक अब सब एप पर होने लगा है। डिबीटी के जरिये सरकारी योजनाओं का पैसा सीधे लोगों के एकाउंट में पहुँच रहा है। डिजी आत्रा से हमारा आना जाना आसान हुआ है। यानि टेकनोलोजी से करप्शन घटा है। क्रेडिबिलिटी बढ़ी है। कॉंप्लेक्सिटी घटी है। कमफट बढ़ा है। आपको इस दिशा में और ज्यादा से ज्यादा काम करना है। गरीबों की हर जरुरत, सरकार का हर काम, टेकनोलोजी के जरिये कैसे और आसान होगा। आपको इस काम के लिए नए-नए तरीके ढूनने है। इनोवेटिव तरीके ढूनने है। और उसे आगे भी बढ़ाना होगा। साथियों, पिछले नव वर्षों में हमारी पॉलिसिस ने बड़े से बड़ा लक्ष हासिल करने का रास्ता तैयार किया है। हमारी नीतिया नए माइंडसेट, कॉंस्टन मोनिटरिंग, मिशन मोड इंप्लिमेंटेशन और मास पार्टिशिपेशन पर आधारित है। नव वर्षों में सरकार ने मिशन मोड पर नीतियों को लागू किया है। चाहे सच भारत हो या जल जीवन मिशन, इन सभी योजनाओं में हंड्रेट परसंट सेचुरेशन के लक्ष पर काम किया जा रहा है। सरकार के हर स्थर पर स्किम्स की मोनिटरिंग हो रही है। खुद मैं भी प्रगती प्लेटफॉर्म के ध्वारा प्रोजेक्स की प्रोग्रेस पर नजर रखता हूँ। इन प्रयासों के बीच केंद्रत सरकार की योजनाओं को जमीन पर उतारने की सबसे बड़ी जिम्मेदारी आप सभी नवन्यूक्त सरकारी कर्मचारियों पर है। जब आप जैसे लाखों युवां सरकारी सेवाओं से जुड़ते हैं तो नीतियों को लागू करने की स्पीड और स्केल भी बढ़ जाता है। इससे सरकार के बहार भी रोजगार क्या उसर तयार होते हैं। साथ साथ काम काज की नई व्यवस्था भी बनती हैं। साथियों वैश्विक अर्थिववस्थाओं में मुश्किलों के बीच आज भारत की जीडिपी तेजी से बढ़ रही है। हमारे प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट दोनों में बड़ी बुरुद्धी हुई है। देश आज अपने आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर पर जीतना निवेश कर रहा है। वो पहले कभी नहीं किया गया। आज देश में नए नए सेक्टर्स का विस्तार हो रहा है। आज दिन्योबल एनरजी, और्गेनिक फार्मिंग, डिफेंस और परेटन समेत कई सक्टरों में अभूत्परवत तेजी दिख रही है। मोबाइल फोन से, एरक्राप केरियर तक, कुरोना वैक्सिन से, फाइटर जेड्स तक, भारत के आत्मंदिर भर अभ्यान के ताकत सब के सामने है। ऐसा माना जा रहा है, कि दो हजार पचिस तक, अकेले भारत की स्पेस एकोनोमी ही, साथ हजार करोड से बड़ी हो जाएगी। यानि, आज देश के युवाओं के लिए लगातार, नए नए अवसर बन रहे हैं, रोजगार की नए संभावनाए बन रही है। साथियों, आज जादी के अमरित काल में, अगले पचीस साल जितने एहम है, उतना ही आपका अगले पचीस साल का केरियर अहम है। आपको टीम वर्क को सरवोच्चता ठिकता देनी है। आपने देखा है, इसी महिने इस देश में जी ट्वेंटी बैठकों का सफल आयोजन पुरा हुआ है। दिल्ली समेट देश के साथ सहरों में दो सो से जादा बैठके आयोजित की गई। इस दोरान विदेशी महमानों ने हमारे देश की विविद्वता के रंग देखे। जी ट्वेंटी हमारी परंपरा, संकल्प और आतित्य भावना का आयोजन बना। जी ट्वेंटी समिट की सफलता भी पब्लिक और प्राइबेट सेक्टर के अलग-अलग विभागों की सफलता है। सभी ने इस आयोजन के लिए एक टीम के रुप में काम किया। मुझे खुशी है कि आज आप भी सरकारी कमचारियों की टीम इंडिया का हिस्सा बनने जा रहे हैं। साथियों, आप सभी को देश की विकास यात्रा में सरकार के साथ सीधी जुड़कर काम करने का आउसर मिला है। मेरा आप से आगरह है। यात्रा में आप सीखते रहने के इमने आदत को बनाए रखिये। आप अपनी पसंद के कोर्सिस से जुड़ सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप सभी इस विधा का लाब उठाए। एक बार फिर मैं आप सब को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। भारत के संक्रप को सिद्धी तक लाने के लिए। आप सभी को मेरी धेर सारी सुबकामनाएं। आपके परिवार जनों को भी अनेक अनेक शुबकामनाएं। बहुत बहुत बधाई है। आप स्वयम भी प्रगति करें और आप इन पती साल जो आपके भी है और देश के भी है ऐसा रेर कॉम्बिनेशन बहुत कम मिलता है आपको मेरा है आईए सातियों संकल्प लेकर के चल पड़े देश के लिए जी कर दिखाएं देश के लिए कुछ कर के दिखाएं बहुत बहुत सुब कामना है बहुत बहुत धन्यवाद